Hello everyone, welcome again to learn with Dhritiman. आज हम करने वाले हैं क्लास सेवन्थ का chapter नंबर फोर और chapter नंबर फाइव, दोनों एक साथ ही करेंगे। chapter फोर कृषि से संबंधित है और chapter फाइव जो है वो व्यापार से संबंधित है। तो राजस्थान के संदर्भ में ही ये chapter हम लोगों ने बहुत अच्छे तरीके से रीड कर लिया था। यदि आपने नहीं किया है तो आप लोग करिएगा और फिर उसमें से क्वेश्चन जो है वो यहाँ पूछे जाएंगे, तो इनका आंसर देने की कोशिश करें। और यदि नहीं भी पढ़ा है तो कोई बात नहीं, जो भी क्वेश्चन निकल सकते थे वो मैंने सभी यहाँ इंक्लूड कर लिए हैं। तो chapter फोर और फाइव जो है जिसमें बहुत कम क्वेश्चन निकल कर आए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं chapter फोर राजस्थान में कृषि विपणन। राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? राजस्थान राज्य कृषि विपणन बोर्ड की स्थापना कब की गई थी? आपके एग्जाम में आ सकता है क्वेश्चन। उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में की गई थी। राजस्थान में जीरे की सर्वाधिक प्रसिद्ध मंडी कौन सी है? राजस्थान में जीरे की सर्वाधिक प्रसिद्ध मंडी कौन सी है? तो जोधपुर मंडी जो है वह सर्वाधिक प्रसिद्ध मंडी है जीरे के लिए। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान में धनिया तथा मेथी के लिए प्रसिद्ध मंडी कौन सी है? राजस्थान में धनिया तथा मेथी के लिए प्रसिद्ध मंडी कौन सी है? तो वह है कोटा की रामगंज मंडी। याद रखिएगा, कोटा की रामगंज मंडी धनिया और मेथी के लिए प्रसिद्ध है। और वहीं हमने देखा कि राज्य की जो जोधपुर मंडी है वह जीरे के लिए विश्व प्रसिद्ध है। सरकार किसानों से अनाज किस मूल्य पर खरीदती है? सरकार किसानों से अनाज किस मूल्य पर खरीदती है? तो वह न्यूनतम समर्थन मूल्य पर खरीदती है, ठीक है, जिससे कि सरकार किसान को उसकी उपज का सही मूल्य दिला सके। इसीलिए वो एक ऐसा मूल्य डिसाइड कर देती है जिससे कि किसानों को टेंशन ना हो, उनको टेंशन ना हो कि उनकी उपज को खरीदने वाले जो हैं वो नहीं हैं। सार्वजनिक वितरण प्रणाली क्या है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली जिसमें आम उपभोक्ताओं तक ये उपज एवं अन्य खाद्य वस्तुएं सही दामों में पहुंचे, इसके लिए सरकार ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली की व्यवस्था की है। इसका अर्थ यह है कि देश में खाद्यान्न की आपूर्ति और बड़ी संख्या में गरीब लोगों को उचित मूल्य की दुकानों के माध्यम से जो भी खाद्य पदार्थ जो है मिलते हैं तो वह सार्वजनिक वितरण प्रणाली के अंतर्गत आता है।
न्यूनतम समर्थन मूल्य से क्या अभिप्राय है? तो अभी हमने इसकी बात की थी, क्वेश्चन जो है वो घुमाकर पूछ लिया गया है। तो यहाँ अर्थ होता है सरकार द्वारा निर्धारित मूल्य जिस पर किसानों द्वारा बेचे जाने वाले माल को खरीदने हेतु सरकार तैयार रहती है, ऐसा मूल्य। तो यहाँ पर ये chapter कंप्लीट होता है। chapter नंबर फोर कृषि से संबंधित था। तो चलिए अब हम करेंगे chapter नंबर फाइव। तो chapter फाइव जो है राजस्थान में व्यापार, इस chapter का नाम है। तो यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम करेंगे। राजस्थान में प्रथम सूती वस्त्र मिल कौन सी है? राजस्थान में प्रथम सूती वस्त्र मिल कौन सी है? तो वह है द कृष्णा मिल्स लिमिटेड। तो ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों से पहले पूछा भी था जब chapter पढ़ाया था, तो सभी बच्चों ने आंसर सही दिया था। तो यह ब्यावर में है, अठारह सौ नवासी में इसकी स्थापना की गई थी। ठीक है, the Krishna mills limited rajasthan की पहली सूती वस्त्र मिल। तो यहाँ पर देखिए कृषि आधारित जो उद्योग होते हैं, जिनको हम दो भागों में बांटते हैं, एक बड़े होते हैं उद्योग और दूसरे छोटे उद्योग होते हैं। तो ये जो सूती वस्त्र मिल है ये बड़े उद्योगों के अंतर्गत आती है। वस्त्र नगरी के नाम से राजस्थान के किस जिले को जाना जाता है? वस्त्र नगरी के नाम से किसको जाना जाता है? तो भीलवाड़ा जिले को जाना जाता है। वर्तमान में भीलवाड़ा को वस्त्र नगरी के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट देखिए, राजस्थान को सूती वस्त्र के बाद दूसरा कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? राजस्थान को सूती वस्त्र के बाद दूसरा कृषि आधारित सबसे बड़ा उद्योग कौन सा है? तो सबसे नंबर वन पर सूती वस्त्र आता है राजस्थान में, जो कि वृहद उद्योगों के अंतर्गत आता है। और वहीं पर दूसरा जो उद्योग है वह चीनी उद्योग है। नंबर वन पर है सूती वस्त्र उद्योग और सेकंड नंबर पर है चीनी उद्योग। नेक्स्ट देखिए, कृषि व्यवसाय एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन नीति का निर्माण कब किया गया? कृषि व्यवसाय एवं कृषि निर्यात प्रोत्साहन नीति का निर्माण कब किया गया? इसका निर्माण 2019 में किया गया। तो यहाँ पर इस chapter में चार ही क्वेश्चन थे जो कि मैंने आपको करवा दिए हैं। तो यहाँ हमने व्यापार से संबंधित जो है वो प्रश्न किए। ये चारों क्वेश्चन जो हैं आपके एग्जाम में आ सकते हैं, चाहे आप फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करो चाहे आप सेकंड ग्रेड की तैयारी करो। तो बहुत जरूरी है इन सभी क्वेश्चन को करना। जहां पर आपके राजस्थान की ज्योग्राफी पूछी जाएगी तो वहां आपकी कृषि का chapter, व्यापार का chapter जो है वो लगा हुआ रहता है, तो वहां आपके ये क्वेश्चन जो है वो इम्पोर्टेंट रहेंगे। तो बहुत अच्छे तरीके से ही इनको आप पढ़िए, इनको आप बार-बार सुनिए, जिससे कि आपको ये सभी चीजें बहुत आसान तरीके से एग्जाम में याद आ सकें। तो मिलते हैं इसी तरीके से नेक्स्ट वीडियो के साथ, जिसमें हम chapter 6 के क्वेश्चन आंसर करेंगे। Thank you.